व्लोग माई दियर फ्रेंड कैसे हैं आप लोग डिसीज अखलेस अचीवियाद अनिस्टाफबल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम इस वीडियो में इंडियन पॉलिटी लेक्चर फोर डिसकस करेंगी जो कि फंडामेंटल राइट पे बेस्ड है आए दोस्तों हम अधिकास बेटेन में हुआ था बेटेस समराठ जान जो हैं उन्होंने बार्सव पंद्रह में एक पेपर पर साइन किया था और उस पर यह बताया था कि बेटेस के नागरिकों को उनके मुलभूत अधिकारों की सुरच्छा का अस्वासन दिया था जिसको मेगना कार्था के नाम से जानते हैं और यही मेगना काठा बाद में 1689 में जाकर के बिल आफ राइट के नाम से जाना जाना गया जो कि बिटेन का बहुत ही प्रमुख दस्तावेज था भारत में मुलतकार की मांग सबसे पहले जो हुई थी वो सम्विधान बिधायक जो अठार्सव पंचान में इसे माधियम से की गई था और सेमाथ एनिबेशन के द्वारा कामण फाप इंटिया बिल के माध्यम से 1925 में किया था 1928 में मोतिलाल नहरो के दौरा नहरो की भी मात्यम से किया अगया था लेकिन सबसे इंपाटेंट पॉइंट क्वाइट कि है कि 1935 में भारतैसासन अध श्मिद्धान के शंबने प्रस्तुत रिपोर्ट में भातियों को मुलितकार दे जाने की वकालत किया था। अब आए हम बात करते हैं कि मुल इतिकार भातिस सम्मिधान की प्रमुक भी सेष्टा है, लेकिन इसमें इसे कहीं सम्मिधान दोरे परिभासित नहीं किया गया है. अब बिटेन के सम्मिधान में जो Bill of Rights है उसी को हम मुल इतिकार कहते हैं. हमारा जो मुलतिकार है वो अमेरिका से लिया गया है और जो कि आठकिल 12 से 35 है और पार्ट 3 में आता है जिसको अमेरिका में इसको बिलाफ राइट के नाम से जाना जाता है अब आते हैं हम बात करते हैं fundamental right basically है क्या this is the basic right which are considered very essential for the overall development of an individual बिल्कुल जो किसी भी ब्यक्ति के जीवन के लिए जो मुलभूत और अपरियार होने कारण सम्मिधान के दौरा नागरिकों को जो प्रदान किया जाता है जिससे ब्यक्ति इन अधिकारों में ब्यक्ति के किसी भी particular individual अधिकारों में राज के दौरा कोई हस्तरचेव नहीं होता है और ये justiceiable भी है मतलब यदि आपका मुल अधिकार का हनन होता है अगर violet होता है तो आप इसके लिए supreme court का दरवाजा खटखटा सकते हैं और वहां पर इसके लिए आपको उचित करवाई के बाद जो भी अगर आपके साथ अन्या हुआ है तो आपको इसका न्या जिरूर मिलेगा अब इसमें हम बात करते हैं कि fundamental right में कि fundamental right और जिनली है कितने देखें हमारे यहां fundamental right वास्तों में small group से साथ थे लेकिन 44 समिरां संसुदा अधनियम जो 1978 में हुआ था उसमें जो right to property है उसको हटा दिया गया था और right to property को वहां से हटा करके उसको 300A में जा करके एड कर दिया गया था तो अब जो भारति नागरिकों को कुछ है मुलजकार प्रापत हैं वो कौन कौन से है right to equality, right to freedom, right against exploitation, cultural, right to freedom of religion, culture and educational right and right to constitutional remedies तो दोस्तों यह चीज़े है fundamental right के बारे में जो की article 12 से 35 तक है अब हम आते है article 12 के बात करते हैं देखे, article 12 में जो है वो state को define किया गया है अब basically state का क्या मतलब यहाँ पर होता है state को define करने का मतलब यह है कि जो fundamental right है वो our government of country our state इसमें कुछ प्रमुप चीज़ें होती है जिसके बारे में बताया गया है इसमें परिभासा की गयी है कि जिसमें इसमें क्या है कि भारत की सरकार और संसद उसके बारे में बताया गया है राजी की सरकार विधानमंडल जितने भी अस्थानी अधिकारी होते हैं उनके बारे में बताए गया है जिसे डिश्टिक बोर्ड है ग्राम पंचायत है माइनिंग सेटलमेंट है ये सब संस्थाएं इसके इंतरगर आती है अगर हम बात करते हैं आर्टिकल 13 की तो डॉक्ट्र इससे लास्ट एर कोश्टन भी आ चुका है आई इस प्रिलिम्स में जिदिस्टिक बारे में ये ब्याख्या करता है कि अगर कोई भी ऐसी बात होती है किसी पर्टिकलर के साथ जिसको जो नहीं होना चाहिए तो अपने संभिधान के लिए उसकी सुरच्छा के लिए अपने हाई कोट में वो अपील कर सकता है अब आते हैं दोस्तों हम फंडामेंटर राइट जो कि आर्टिकल 14 के बाद करते हैं जो कि कहेगा कि राइट टू इक्वालिटी समामतना का अधिकार अब यहाँ पर क्या है कि स्टेट सेलना डिनाई टू थिंग्स पहले बात क्या है इक् इसका मतलब क्या हुआ ला इक्वाल इंडियन टेरी टेरी में रहने वाले सभी लोगों के लिए समान अधिकार और उनको समान रूप से उनको उनके प्रटेक्शन की बात की जाती है यह एक पार्शिल टिसक्रमेशन है लाइक सुट बी टीटर अलाइक वलब जयो जैसा है से उसका अधिकार मिलेगा भारत में सभी व्यक्तियों को विधी के समता और विजियों को सामान संच्छा पर यह प्रान करता है जैसे माले इंकम टेक्स के बात करते हैं इंकम टेक्स क्या है यह जो धनी लोग होते हैं उनके लिए इंकम टेक्स ज्यादा है जो गरीब लोग अगय को होते हैं उनके लिए का में तो ये इस बाद के बताता है कि लाव उकुल्टी हां से फार्लो होती है आर्टdockl 15 के बाद करते हैं देखे आर्ट Unreal फिद्टीन क्या है आ्टकुल 50 कहता है कि States not discriminate on the basis of religion, race, caste, sex, or place of birth, but state can make special provision for women and children. Basically, इसको हम Women Reservation Act के भी नाम से जानते हैं. यहाँ पर women और children को एक बिशेर्स provision दिया जाता है, उनके लिकास के लिए. कहता है कि अगर किसी भी कोई भी बैक्ती है, लेकिन उसके उपर जगा हम धर्म का, मूल का, जाती का, या उसके जमस्थान का, इन सब या लिंक का, इन सब के आधा को उसको हम विभेट नहीं किया जाएगा. चाहे वो किसी भी जगापे हो, किसी भी सीज के लिए किया जा रहा हो. State can make special provision for socially and educationally backward classes. जो लोग socially or educationally backward हैं, उनके लिए state जो है, कुछ special provision कर सकता है. तो दोस्तों, ये चीज़ें, अब मैं ये कह रहा था, कि जैसे कि अगर हम Article 14 को जो पाश्टोर डिस्क्रिमिशन के दर मैं बात कर रहा था, उसमें एक चीज़ और आपेड कर लिजेगा, कि ये जो ला है, ये किसी ब्यक्ति सत्त का इसमें जिसे प्रयोग किया गया है, ये सभी के लिए लागू होता है, नागरिक हो, चाहे वो कंपनी हो, निगाम हो, ब्यक्ति समुवाद, ये सब पा लागू होता है, और ये आउधारना जो है, ये एक British विधी सास्तित हैं, Professor Dice उनके विधी के सासन, the rule of law के समरूप है, वहीं सिए लिया गया था, इसके बाद जो मैं आटिकल 14 में equal protection of law की जो बात कर रहा था, इसमें मैं आपको एक चीज़ और बता लूँ कि ये उसकी लिए ज्यादा मदद करता है, जिसमें इसकी भेदभाव, बिना किसी भेदभाव के सभी को समान सर्चन देने का प्रबंद करता है, समान प्रषथितयों वाले व्यक्तियों के समान विधियों के यह इनिया रखना, जथा उसे समान रूप से लाई करना, इसकी बात कि ये भ्याख्या करता है, इसके बाद आर्टकिल 15 में जो हम हम लोडिसकस कर रहे हैं, इस और सारवजनिक नियोजन में जिसे विशेष प्राउधान के छूट राजी को देता है। अब अगर हम बात आते हैं, अर्टकल 16 के अगर हम करें, तो अर्टकल 16 क्या कहता है कि There shall be equality of opportunity in method of employment under the state. इसका मतलब क्या हुआ, कि कोई भी ब्यक्ति जो है, उसको किसी भी जगह पे, अगर उसको जौब करनी है, यह लोग नियोजन में आउसर की समान तक को प्रदान करता है कि सबके लिए ही यह रूल लगेगा, सब लोग इसके लिए बराबर होंगे, employment under the state. नो discrimination on the ground of only religion, race, caste, sex या place of birth, इसके भी हाब पे या इसके बेसिस पे किसी का discrimination नहीं किया जाएगा, यह हमारा article 16 की इसमें व्याक्या होती है, article 17 के अगर बात करें, यह बहुत important है, देखें यहाँ पे मनें तीन स्टार भी लगा रखा है, क्योंकि यह कई बार question पूछा जा च of untouchability, कि अगर हम ब्याक्या करते हैं, तो देखें इसमें क्या होता है, कि कोई भी ब्यक्ति है, वो इसको अस्पिस्ता बोला जाता है, कि अस्पिस्ता करते हैं उसके आचरण को ह Aas socio को किसी जगां पे जाने से रोकता है, या उस ब्यक्ति का उसके जात के रूप पे देखत है उसके कुल के या वंस के रूप में उससे करता है तो इस तरह के का अगर कुछ भी अगर उसके किसी व्यक्ति के साथ होता है तो यह एबॉलिशन हो जाता है मतलब आप उसका विरोध कर सकते हैं यह चीजे हैं तो इसमें साफ साफ ही ये चीज बताया गया है कि ये राज के विरुधी नहीं कि और प्राइवेट ब्रक्तियों के विरुधी उपला दियाने सभी को इस रूल का फालो करना है कि आप किसी को भी उसके रंग के द्वारा उसके जाती के द्वारा आप उसे discrimination नहीं कर सकते हैं इसके बारा आता है article 18 बहुत इंपोर्टेंट है यह उपाधी जो होती है राज्य को उपाधी प्रान करने तथा नागरिकों और नागरिकों को उपाधी ग्रहण करने के बारे में इसमें डिसकेस किया गया है कि state cannot confirm a title no Indian can accept any title from fine state educational and military achievement are not titles for the meaning of article 18 अगर आप सेच्छनिक संस्था हैं या military exercises military जो संस्था होती हैं उनकी achievement को छोड़ करके बाकि कोई भी आप इसके अलाबा कोई भी उपाधी आप बाहर से नहीं ले सकते हैं बिदेशी राजे से कोई उपाधी ग्रहण नहीं कर सकते हैं इसमें साफ साफ इस बात का मना किया गया है जैसे भारत रत्नाव पर मावाड है Supreme Court कहता है का भारत रत्नाव पर मावाड जो है यह संमान है यह जो एक अलग status हो जाता है जो कि equality नहीं हो गए किसी भी जगह पे अगर हम आगे बात करते हैं आटकल 19 से 22 की जो right to freedom से related है right to freedom में पहले बात तुम्हें आपको बता दो कि यह six basic freedom होते हैं इसमें six basic freedom और आटकल जो 19 का second to six है वो restriction है कुछ points को लेकर के जैसे अगर हम 19 की 1a की बात करते हैं तो freedom of speech and expression है मतलब क्या है कि कोई भी बेक्ति यहाँ पर अपनी बात को express कर सकता है अपने भावनावों को प्रकट कर सकता है बोल सकता है लेकिन उस पर कुछ boundaries नहीं कि वह ऐसा कुछ नहीं ब view of others आप प्रेस के माध्यम से अपने view को रख सकते हैं और ये constitution की तरफ से इसको काफे ज़्यादा डीटेल में इसको सतनता दी गई है 19 B में बात करते हैं freedom of assembly की है आप एक समूब बना सकते हैं assembly कर सकते हैं C में कहाई है कि freedom to farm association एक संग बना सकते हैं जिसमें trade union या जो काते ह ग्रूप आप people कर सकते हैं अगर आपके हनन होता है किसी चीज़ का तो आप वहाँ पर एक majority में लोगों पर इकठा कर सकते हैं इस तरह के का है उसके बाद है 1D के बाद करते है freedom of movement throughout the territory of India आप भारत के territory में कहीं भी आप एक जगह से दुसरी ज़्यादा मूव कर सकते हैं इस आपको किसी fundamental right है किसी rule का आप हनन कर रहे है right to hold property यह बहुत important है right to hold property जो है यह delete कर दिया गया था 44th amendment 1978 में जो कि अब इसको article 300a में जोड़ा गया है we can go under district court first अगर हमारे किसी भी property है किसी इस चीज़ से related अगर कोई दिक्कत होती हो तो हम article 300a का अगर हमें पालन करना हो तो हम district court में सबसे पहले जाएंगे वहाँ के appeal डारे कर सकते हैं वन जी कि अगर बात कहें था right to follow the profession of one's choice आप कोई भी ब्योसाय कर सकते हैं इसके लिए आप वो पूरी सुतिन तता है आठ के लिए 20 प्रोहिशन के बात करता है प्रोहिशन के बात करता है मतलब की पहले चीज़ से no ex post facto large देखिए इसका क्या मतलब होता है कि कोई भी अगर परसान है अगर उसको किसी particular चीज़ के लिए एक बात दंड दे दिया गया है जिस समय उसने वो कारे किया था offense या crime किया था जिस समय उसने उस समय उस offense के लिए जो भी दंड था वो ही उसको define किया जाएगा वो ही मिलेगा ऐसा नहीं कि उसके आगे या उसके पीछा वाले date पे कोई other role था तो वो follow किया जाएगा 22nd में बात करता है double geo party करने का मतलब क्या है अगर किसी भी एक crime के लिए एक offense के लिए गर किसी person को एक बार पनिस्मेंट दिया जा चुका है तो उसको फिर दुबारा नहीं मिलेगा 23rd में बात किया गया है कि no self-incrimination एक person cannot be forced to act as a witness against himself और खुद के बिरुद कोई गवाई नहीं करेगा खुद के बिरुद अपने आपको नहीं सामने लाएगा 24rd में का गया it is not suspended even in the emergency यह यह बहुत important जाना है कि दो article ऐसे हैं जो in case of emergency भी उसका violation मदब उसको cancel या suspend नहीं किया जाता है वो है article 20, article 21 यह काफी important इसको आप याद दखेगा जो article 21 है यह right to life related है and no person can be deprived of his life and personal liberty except according to the procedure established by the law इसमें क्या कहा गया है कि कोई भी person है वो अपनी liberty को ले सकता है उसके सोतंतिता से उसको अलग नहीं किया जा सकता है वन्चित नहीं किया जा सकता है यह उसका अधिकार है यह तरीके से article 21 यह सबसे जादा निसकस निकालता है हम मिधान की कि किसी person की क्या अधिकार है उसकी जीने का अधिकार है और इसमें बहुत बड़ा बीवाद भी बाद में हुआ था कि जीने का अधिकार थो यह लिके मरने का अधिकार नहीं जिसको मैं आगए आपको discuss करोंगा जो cases हुए हैं भी उसके बाद है दोस्तों right to primary education is equivalent to right to life क्या मतलब है 21 में देखे education for all की बात करता है नहीं right to education for the children between age 6 to 14 year यह जो है right sorry article 21a में है यह कहता है कि according to it is 6th amendment act 2002 right to educational education for all it is must mandatory है यह this article cannot be suspended in emergency यह आद रखना है आपको article 22 preventive detention की बात करता है preventive detention का मतलब होता है कि कोई भी crime अगर करता है तो उसके लिए हम उसको क्या punishment देंगे punishment for the suspicious action to be done in future by the people यह violation नहीं आपको 21 कहता है कि आपको अपने life को जीनने का पुरा अधिकार है लेकिन अगर आपके उपर कोई संदे होता है किसी को कि आप भविश में कुछ भी इस तरीके का कोई अच्छा काम नहीं करने जा रहे हैं मतलब suspicious कुछ ऐसी negative activity करने जा रहे हैं तो इसके लिए आपको दंदेट किया जाएगा और इसके लिए आपको तीन मन्त के लिए सजा हो सकती है इसको extend करने के जोद पड़ी तो यह एक साल तक हो सकता है by the court not less than high court लेकिन वह court कौण सा होगा high court से नीचे नहीं high court से उपर की बात की जाएगी तो दोस्तों इस तरीके से यह सब जो है main fundamental right में हमने आज 12 से लेकर के 22 तक डिसकेस किया है इसके आगे हम नेश्च वीडियो में डिसकेस करेंगे अब आपको मैं थोड़ सा एक कुछ डिटेल के बारे में बता जता हूँ इससे जो प्रिवेंटिव डिटेंशन ला है जो के made by the parliament है उसमें इंपॉर्डेंट एक आता है कि 1980 में जो आ ट्रेक हुआ था जो पार्लियामेंट पे उसके बाद पोटा आया था प्रिवेंशन आफ टेरिरिजम अटायक प्रिवेंशन आफ टेरिरिजम एक्ट पोटा प्रिवेंडिन 2004 तो दोस्ता इस तरीके से आज ये पॉलिटिक का लेक्चर 4 यहीं भी समाप्त होता है नेस्ट व सब्सक्राइब की बात करूंगा तब तक के लिए टेक केर बाबाए